आज हम जानेंगे जलंधर कौन था और tulsi ka vivah shaligram bhagwan से क्यों होता है। तो जलंधर भगवान शिव का ही अंश था। एक बार देवगुरु बृहस्पति और देवराज इंद्र कैलाश में भगवान शिव का दर्शन करने के लिए जा रहे थे। तब भगवान शिव ने विचार किया, एक जोगी का रूप लेकर परीक्षा के हेतु के कारण भगवान बीच में बैठ गए। तो देवराज इंद्र ने उनको देखा, कहा आप कौन है? तो वह जोगी ने कुछ उत्तर नहीं दिया। दूसरी बार पूछा आप कौन है? फिर भी वह जोगी ने कुछ उनका जवाब नहीं दिया। तब इंद्र क्रोधित हो गए, हाथ में वज्र लिया और मारने के लिए जब दौड़े तो भगवान शिव प्रकट हो गए और अपनी तीसरी नेत्र खोल दी। तो बृहस्पति ने क्षमा याचना मांगी कि ये इंद्र का अपराध को आप क्षमा कर दीजिए। तो बृहस्पति के कहने पर इंद्र को जीवदान दे दिया और उसके बाद जो क्रोधाग्नि थी वो समुद्र में डाल दी। तो वो समुद्र में से, क्रोधाग्नि में से एक बालक का जन्म हुआ। वह बालक जन्म के समय ही इतना आवाज से चिल्लाया कि पूरा ब्रह्मांड में ऐसे लगा कि सब बहरे हो जाएंगे। सभी देवता भी विचार करने लगे अब क्या करें। सभी देवता ब्रह्मलोक में ब्रह्मा जी के पास गए, ब्रह्मा जी को प्रार्थना की। तब ब्रह्मा जी वह बालक की रोने की ध्वनि सुनकर वहां समुद्र के तट पर आए। तो बालक ने ब्रह्मा जी को पहचान लिया। ब्रह्मा जी को वह बालक ने प्रणाम किया। ब्रह्मा जी ने प्रेमतः वह बालक को अपनी गोद में लिया, लेकिन वह बालक ने ब्रह्मा जी की गर्दन इतनी जोर से पकड़ ली कि ब्रह्मा जी की आंखों में से अश्रुओं की धारा बहने लगी। ब्रह्मा जी ने बड़ी मुश्किल के साथ वह बालक के हाथों अपनी गर्दन छुड़ाया और उसके बाद ब्रह्मा जी ने वह बालक को समुद्र को सौंप दिया और उसका नाम रखा जलंधर। समुद्र देवता को कहा उसका पालन पोषण करिए। समुद्र देव ने वह बालक का पालन पोषण किया और उसको बड़ा किया और उसके बाद उनका विवाह कालनेमी असुर की पुत्री वृंदा के साथ उनका विवाह करवाया और ब्रह्मा जी ने उसका राज्याभिषेक करवाया। उसके बाद वह जलंधर शासन करने लगा। जलंधर बहुत पराक्रमी था, बहुत बल वाला था, यमराजा भी उनसे डरते थे। तो जलंधर इतना पराक्रमी होने के कारण एक बार जलंधर ने विचार किया कि सभी लोग में उसका शासन होना चाहिए। तो स्वर्ग में जाकर इंद्र का अधिकार भी उन्होंने छीन लिया, त्रिलोक का अधिकारी बन गया। अब उन्होंने विचार किया कि वैकुंठ में बैठी हुई लक्ष्मी जी मेरी पत्नानी हो, ऐसा विचार करके सभी दैत्यों को लेकर वैकुंठ में भी चढ़ाई कर दी।
तब लक्ष्मी जी ने जलंधर को कहा, जलंधर मैं तुम्हारी बहन हूं, क्योंकि तुम भी समुद्र में उत्पन्न हुए हो, मैं भी समुद्र में उत्पन्न हुई। तो जलंधर को लक्ष्मी जी की बात थोड़ी मन में उतरी, उन्होंने बहन मानकर वहां से चला गया। उसके बाद विचार किया, अब कैलाश लोक में जाकर पार्वती को अपनी पत्नी बना दूं। सभी दैत्यों को एकत्रित किया और साथ में लेकर वह कैलाश पर्वत पर चला गया। मां पार्वती को अपनी पत्नी बनाने के कारण वहां चला गया। बलपूर्वक विचार किया, लेकिन मां पार्वती भी क्रोधित हो गई, भगवान शिव भी क्रोधित हो गए। शिव जी और जलंधर का महासंग्राम हुआ। शिव जी ने बहुत से अस्त्र और शस्त्र का प्रहार किया, लेकिन प्रत्येक शस्त्र का प्रहार का जवाब देने वाला जालंधर समर्थ था, क्योंकि उनकी पत्नी वृंदा सतीव्रता थी। अब देवताओं ने विचार किया कि जब वृंदा का पतिव्रता व्रत भंग हो तभी जालंधर का वध हो सकता है। सभी भगवान विष्णु के पास गए वैकुंठ में, भगवान विष्णु को प्रार्थना की, आप कोई उपाय करिए। वही भगवान विष्णु जालंधर का रूप लेकर वृंदा जहां तप कर रही थी वहां आए। तो वृंदा ने विचार किया, मेरे पति आए हैं, उठकर उनको प्रणाम किया, उसके साथ पत्नी के स्वरूप में साथ रहने लगी। तो उसके कारण उसके पतिव्रता व्रत का भंग हुआ। वहां जालंधर का बल क्षीण हुआ। भगवान शिव ने एक शस्त्र से जलंधर को मार दिया और यहाँ वृंदा को पता चला कि भगवान नारायण ने मेरे साथ छल और कपट किया है। तो उन्होंने श्राप दिया, आपका हृदय पाषाण जैसा पत्थर जैसा है, तो पत्थर बन जाइए। तो वह भगवान पत्थर के स्वरूप में बन गए। लेकिन सभी देवताओं ने प्रार्थना की, तो वृंदा ने सभी देवताओं की प्रार्थना स्वीकार की और अपना श्राप वापस ले लिया। यहाँ वृंदा अपने पति के साथ जलकर भस्म हो गई और उनकी जो राख बची थी उनमें से एक छोड़ निकला, वह tulsi था। अब भगवान वैकुंठ में विष्णु विचार कर रहे हैं कि मैंने वृंदा के साथ छल किया है, तो मुझे भी पाषाण के स्वरूप में प्रकट होना चाहिए। वही भगवान विष्णु पाषाण के रूप में, पत्थर में रूप में शालिग्राम स्वरूप प्रकट हुए। और वो tulsi का पौधा जो वृंदा की राख में से प्रकट हुआ वह tulsi जी हुई। और एकादशी के दिन भगवान विष्णु शालिग्राम का विवाह tulsi के साथ होता है। सभी देवता लोग उनकी विवाह करवाते हैं और कार्तिक सुद एकादशी के दिन भगवान शालिग्राम का विवाह tulsi के साथ होता है। तो इस तरह से जालंधर राक्षस का संहार किया और भगवान ने tulsi के साथ विवाह किया।